Fn Button क्या function करता है इस keyboard में यह हम देखेंगे अभी अक्सर देखा होगा कि laptops में Fn Button रहता है और कई multimedia keyboard में यह Fn Button रहता है तो यहां इस button के साथ साथ यहां function buttons है F1 से लेकर F12 ता तो यहां highlighted करता है blue icons चोगी दिखता है उसे साथ में प्रेस करना है तो उसे क्या होता है जैसे Fn Button साथ में F1 Button प्रेस कर दिया तो इसमें Internet Explorer स्टार्ट हो जाता है जैसे हमारा Google Chrome सेट किया हुआ है इसलिए पो स्टार्ट हो जाता है या icon भी दिया Internet का icon भी दिया हुआ है blue के लिए पर Fn 2 F2 प्रेस किया तो आउट्लोक एक्स्प्रेस जलो हो जाएगा Microsoft Outlook Express email email भेजना किसी को और यादी किसी को email भेजना या receive करना हो या check करना हो तो Outlook Express start हो जाएगा जीमेल वगेरे इसके अंदर set नहीं होगा सर्फ Outlook Express set होगा इसके अंदर वो configure करना पड़ता है मेरा मकसद अभी इसलिक इतना ही है कि Fn function button साथ में function button जो है वो प्रेस करना Magnify find करना मतलब Magnify का symbol है Fn F3 button करना सर्च करना है चुकि हमने यह सीखा था window F command से सीखा था यहां से किसी भी file को सर्च करना है folder को सर्च करना है तो यहां टाइप कीछे file का ना और उसे सर्च किया जा सकता है क्यालकुलेटर Fn क्यालकुलेटर का symbol है जो भी क्यालकुलेटर चाहिए यहां से यह स्टांडर्ड क्यालकुलेटर है यहां से यह तो Alt F1, Alt F2, Alt F3, Alt F4, Alt F1 मेरे Windows Operating System में क्यालकुलेटर की shortcut piece के बारे में सिखाया गया है कि किस तरीके से क्यालकुलेटर को functions करते है तो उसका भी वीडियो से जरूँ से देख लिजेगा वक्ता बड़ाई सिंपल है लेकिन अगर देख लिया तो कुछ अच्छा ही सीखने को मिलेगा अगर सपोस्ट विंडो मीडिया प्लेयर अगर चाहिए जया एक प्लेया यहां से यहां से वीडियो को प्लेय करना हो अभी वाइड लाइफ कि मीडिया प्लेयर चालू हो जाएगा मेडिया प्लेयर अगर देख लिए यहां से साउंड को कंट्रोल भी किया जैसे मैं फिर से FN और F5 यहां से वही मैं ओपन करूँगा कि अब मैंने शॉट कट की का इस्तेमाल किया विंडो और अब पैरो डाउन की किया अब पैरो करता हूं तो फटा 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 फास्ट हो जाता है माउस को मुझे छूने की जरूरती जाएं यहां से को है रा यहां से में फिर से इसे दोह रहात हूं अब मुझे यहां देखो यह cmर्वर्ड है полностью साउंड को करना जयांदा करना आ अप यहां से अब में तरह जस्टिफिकेशन करते जाना मैं यहां से पीछे जाता हूँ पर प्ले करता हूँ मैं यहां से अब सबसे पहले मैं तो आफ़ इस फॉर वर्ब करता हूँ और अगर justify करना है देखना है तो यहां से यह साउंड कंट्रोलर है यहां क्रॉस साइन आगया रेड मार्क आगया यहां से बंद हो गया यह फिर से मैं इसे on करना चाहता हूं मल्टी मेडिया से तो fn करके वापस इस f9 को प्रेस करें तो फिर से start हो जाएगा मतलब fn f9 mute on and off और fn f6 मतलब backward और forward के लिए है इस टॉप के लिए pause के लिए f7 वापस उसको चाहिए तो play pause fn और f7 का मतलब है pause और play करना यह पीबोर्ड के उपर सभी buttons दिये गए हैं हमें सिर्फ fn दबाना है और साथ में यह button दबाना है कि अगर आवास को मैं फिर से start करता हूं एपन आवास को इंक्रीमेंट करना है तो बढ़ाया जा सकता है टीचे से फिर से लेता हूं यहां पताचलेगा आपको यहां से साउंड है से यहां से play करता हूं यहां से कम करता हूं आवास देखो कम हो रही है वह तुमstra खी मोर्ड से कर रहा हूं ज्यादा कर रहा हूं तर यह control क किया जा यहां से यहां से नहीं होगा तो यह Windows Operating System C यह Tease है और यह Windows Operating में functions होगी है तो यह सब functions keys है इसको । practice कीजिए अब मैं आपको questions पूछता हो अब हमने इसकी वीडियो तो देख ली ट्रिनिंग की मैं क्वेस्टिन पूछना चाहूँगा आपको कि हमने क्या क्या सीखा इस सेशन में और सीखने में आपको कितना समझ में आया ये मुझे कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन लिख के भेजिए आपको ये आपका होमबॉक रहेंगा तो अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए तैंक्यू बरी मच्च हमारा ये वीडियो सेशन अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करे शेर करे हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करे और बैल आइकन को प्रेस करे तैंक्यू वेरी मच्च कीप लाइब कीप लाइब